विविन देवित्य ताहर का गाहित्री दुर्गा गाहित्री ओम कात्यायन्य इविद्महे कन्या कुमारी धिमही तनो धूर्गा प्रचो दयार लक्ष्मी गाहित्री ओम महा लक्ष्मी चविद्महे विष्णु पत्ने चधी मही तनो लक्ष्मी तचो दयार सरसुति गाहित्री ओम महा सरसुतै चविद्महे सर्वसक्त्य चधी मही तनो वानी प्रचो दयार राधा गाहित्री ओम्रिम्राधिकायय विद्महे गांध विरकायय धीमही तनो राधा प्रचो दयार सिता गाहित्री ओम जनकात्म जायल विद्महे राम पत्ने चधी मही तन्सिता प्रचो दयार गांध गाहित्री ओम भागी रध्यय चविद्महे विष्नु पत्ने चधी मही तनो गांध प्रचो दयार तुलसी गाहित्री ओम तुलसी पत्राय विद्महे विष्नु प्रियाय देमही तन्सिता प्रचो दयार गांध गाहित्री ओम बगला मुख्यय विद्महे इस्तम धिन्य दीमही तनो देवे प्रचो दयार विष्नु गाहित्री ओम विदात्मनाय विद्महे हिरन्य गर्भाय देमही तनो ब्रम्हा प्रचो दयार विष्नु गाहित्री ओम नाराय दाय विद्महे वासु देवाय देमही तनो विष्नु गाहित्री विद्महे वासु देवाय देमही तनो विष्नु गाहित्री ओम नाराय विद्महे वासु देवाय देमही प्रच्छन प्रचो दया शिर्दायत्रु आम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमही तनुरुद्रा प्रचो दयार। राम गात्रे। ओम दाशर्थाय विद्महे सीतावल भाय धीमही तनुरुद्राम्ह प्रचो दयार। अम्राम दूताय विद्महे वाय। पुत्राय धीमही तनुरुद्राम्ह प्रचो दयार। अम्राम्ह प्रचो दयार। कार्द के गात्रे। ओम तत्पुर्शाय विद्महे महसेना यधीमही अम्राम्ह प्रचो दयार। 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 श्ष्वानराय विद्महे लालिलाय धीमही तन्नो अगनी तचोधयाद वायु गायत्र वूम् पवनपुर्शाय विद्महे शहस्त्रमूर्थय धीमही तन्नो अगनी वायु प्रचोधयाद गुरु गायत्र वूम् परप्रमणे विद्महे गुरुदेवाय धीमही तन्ना गुरु प्रचोधयाद विश्वकर्मा गायत्र वूम् विश्वकर्मने विद्महे ब्रह्मपुत्राय धीमही तन्नो शिल्पी प्रचोधयाद सूर्य गायत्र वूम् अधित्याय विद्महे शास्त्रक्र्णाय धीमही तन्ना सूर्य प्रचोधयाद सूर्य गायत्र वूम् अत्रिपुत्राय विद्महे शागरुद्ववाय धीमही तन्नस्चंद्र प्रचोधयाद वेद्गोध्पति कहिये बन आर्य वर्तकारिशिमोनिहर को ज्ञान को उच्चतम चिंतन को पजने वेद्व कईयों तत्तो वेत्ता हरुले संपूर्ण जिवन खर्चेर प्राप्त ज्यान रासी वेद्व ये स्वित्र ज्यान विज्यान खगोल भुखोल आदी जुन्सके विशेका ये थेश्ट सामागरे समाविष्ट भायकोच वेद धर्मको मूल शोथो वेदमा मंत्र को भंडार यंत्र को खजाना तंत्र को संकलन भायको जता तते देखन सकेंच बिविन कालकंडमा परमात्मको स्वास को रूपमा हम्रा विशिमनी हरले जे देखे तेसको संकलने वेद हो वेद मातने धर्मको उत्पत्ति भयो प्रमांडका रहश्य जीवको महिमा र परमात्मा चिंतनको रहश्य र यथार्थ तत्व प्राप्त गरेर यधरा पावित्रम भयो वेद काई कारण रिशी जन्नी है विज्ञान को उत्तपत्ति भयो तिसे ले सबई ज्ञान हर को जन्नी नहीं वेद हो वेद पौरुशेय वा पौरुशेय क्यों भन्य विश्यमा विवाद रहे को बनी देखी जा वेद का मंत्र कसे ले निर्माडगर को ही ना तेसे ले रिशी हर को तपो बल बाट प्राप्त भयको सब्द राशी नै वेद हो अनादी वाट प्राप्त भैको नाले मंत्र उत्पति को मेती चाई बेविन्न काल खंड मां अमना पुर्खारु ले अथक मेहनत अनवरत साधना अवीरल परिश्रम करे रप्राप्त गरे को महुश्रदी नई वेध हो विज्ञान का खामा यो महा विज्ञान हो मंत्र का तृष्टि ले महा मंत्र हो ज्ञान पक्षलाई विचार गरने हो अने महा ज्ञान हो अने सवही दर्शन को आस्र अस्थल हो यो हन्दा ठुलू पलब्दी नहीं जो भायो ना आज न भोली होला बनेर कल्बना में गर्न सकीच उद्गा आज दंगी रूब्य आविश्कृण्मन गौहा सती अवंचितम नुनुदे बलम रिग वेद को यस मंत्र लेने बताये कुछा की प्रतेक कल्पको सुरुवात मा परमात्मा ले आफू अंतर नहीं वेद ग्यान लाई रिश्यहर को रिदेमा प्रकास्षित करी दिनुँँच जशरी शुरुआ देपछि अंतकार को नास होंच उशे प्रकार वेद को देपछि सवे प्रकार का अईज्यानार को नस्ट होंच परमात्मा सवेगा पिता, सवेगा आश्यहताता, सवेगा अविभावक होंच वहाँ वाट वेद प्राप्त भैको नाले ब्राह्मन, क्षेत्री, वश्य, सुद्र, सवयलाई वेद को अध्यान मनन चिंतन गरने अधिकान रहे कुछ संपून जीव रजाति हरू परमात्मा का साजा संतान भैको ले वेद मा सवय को होग जा तरत्यसको लागी संस्कार भने चाहिन चने वेद को उत्पत्तिको समंधमा ठोस्तिति मिती उबलब्धां देन पौरस्त्य ग्रन्थ हरूमा वेद का मंत्र हरू परमात्मा का स्वास भैको एवं अनाधिकालमा उत्पत्ति भैको तरक मात्र मेटी चन वेद को ने रिशी विशेश को रचना होईन पाने तत्यारू बाइदिक क्रन्थ हरूमा अपने पायाँचा निरप्यक्षरवा शृति अर्थात जसलाई प्रमाणित करनारू सास्त्रहर को सहोग लिएन परतेन तहीं बेद यसकारण वेद को ने वेक्ति विशेश लेखे को काव्य होईन रेशको प्रतिको मिति पनिपाईने न। प्रिहनील तंत्रमा शिवजिले पार्वतिलायू प्रदेश का क्रमा भानुवैक्ष् स्वयम प्रवर्तते वेदस्तकरता नास्ति सुन्दरी स्वयम भुरिशो भागवान वेदो गीतक्यतपुरा शिवाध्यारिशी पर्यांता स्मर्तारुष्यनकारका प्रकाशका भावन्देदे क्रिष्ना ध्यास्त्री दिवाउक्ष् अर्थात हे सुन्दरी वेदकार रचनकार को ही होई न अनादी निर्गुन ब्रह्मा स्वयमने सगोन रूपमा भैर परमात्म को मुखबाट सुभाविक रूपमा निश्वासवत आदिम कालमा वेद को प्रकट भाई शिवदेखी लेरा रिशी पर्यंत सवय इसको केवल स्मर्ण करताचन एसकार चनकार उनी हर होई न कृष्ण द्वयपायन बेद व्यास तथा अन्य देवकनहर ले वेद लाई प्रकास पारिका मात्र होन बेद व्यास ले वेद लाई विवाजन करे का हूँ वेद लेखे का हूँ इसकारण वेद को निर्मान को नहीं जिवात मले करन सकने कुरे होई न हमिने पाली सोभागे साली चों हम्रा नदी, हिमाल, पहार, गुफा, आदिमा अनेकों मंत्र लाई रिशेहर ले साधन का प्रभाबले साक्षत कार गरे को थी परमात माले जिवात माले दियेको प्राची इंडर सर्फ सक्तिमान संपति नहीं वेद हो जसले वेद लाई मारता सन्मान चा वही नहीं पई ग्यानिक बच मुक्ति को भागिदार होंच किनकि यो परमात माबाड अनादिकाल मा प्राप्त भैको अम्रित हो कि यो प्राप्त भाप्त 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 भाप्त